नमस्कार दोस्तों, मैं फिर से एक नए बिजनेस आइडिया के साथ आप लोगों का इस वीडियो में बहुत बहुत स्वागत करता हूं। दोस्तों, सबसे पहले आपको यह बताना चाहूँगा कि इस बिजनेस को शुरू करने से पहले आपको यह मालूम होना चाहिए कि इस बिजनेस में कितना इन्वेस्टमेंट करना होगा और इससे बेनिफिट कितना होगा और इसकी मार्केटिंग कैसी है। इसके लिए दोस्तों इस वीडियो को पूरा जरूर देखें, क्योंकि इस वीडियो में मैंने इस बिजनेस से संबंधित सभी प्रकार की जानकारी, जैसे इस बिजनेस को शुरू करने के लिए हमें कितनी जगह की ज़रूरत होगी, इससे संबंधित कौन कौन सी मशीनें हैं और यह मशीनें हमें मिलेंगी कहाँ, इसकी कीमत कितनी है और ये भी बताऊँगा कि आपको इस बिजनेस में मुनाफा कितना होगा। इसके लिए आप इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखें और अच्छी लगे तो इस वीडियो को लाइक, शेयर एवं इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। दोस्तों, मैं इस वीडियो में बात करूंगा नूडल्स एवं सेवई मेकिंग बिजनेस के बारे में। इस बिजनेस को आप कम स्थान में और कम पैसे में शुरू कर सकते हैं। नूडल्स इस समय बच्चों और युवाओं में लोकप्रिय नाश्ता है। ये बहुत कम समय में बनकर तैयार हो जाता है और लोग बड़े चाव से इसे खाते भी हैं। आज के समय में इसे शहर से ज़्यादा गांव के लोग पसंद कर रहे हैं। यह एक ऐसी बिजनेस है जो कभी ख़त्म नहीं होगी। इसकी मार्केटिंग हमेशा बाज़ार में बनी रहेगी। बाज़ार में कई तरह के नूडल्स बेचे जा रहे हैं। आप भी अपने ब्रांड के साथ नूडल्स मार्केट में बेच सकते हैं। दोस्तों, आपको बता दूं कि नूडल्स और सेवई बच्चों में खूब पसंद की जाती है, अतः इसकी पैकेजिंग ऐसी करनी चाहिए जिससे कि बच्चे इसकी तरफ आकर्षित हो। आप अपने ब्रांड का पैकेट इस्तेमाल करें तो बेहतर होगा। इसके बाद नूडल्स में डाले जाने वाले मसाले का भी पैकेट इस नूडल्स के पैकेट में डाल दे। ये मसाला या तो आप बाज़ार से खुला खरीद कर पैकेट बनाकर डाल सकते हैं या किसी मसाले की फैक्ट्री से बात करके अपने नूडल्स के स्वाद के मुताबिक मसाले बनवा सकते हैं। और सेवई के लिए सिर्फ पैकेट बनाने की ज़रूरत है। इसके बाद होलसेल मार्केट में आप आराम से इसे बेच सकते हैं। दोस्तों, इस बिजनेस को आप कम से कम जगह में शुरू कर सकते हैं। नूडल्स या सेवई दोनों ही एक ही तरह के मशीन से बनाई जाती है। केवल इस मशीन में नूडल्स बनाने की डाई बदलने की ज़रूरत होती है, जिसकी सहायता से अलग अलग मोटाई वाले नूडल्स बनाए जा सकते हैं। यह मशीन स्वचालित है जो बिजली से चलती है। इस बिजनेस को शुरू करने के लिए आपको कम से कम 80 से 90 हज़ार रुपये का इन्वेस्टमेंट करना होगा। दोस्तों, इस बिजनेस को शुरू करने के लिए हमें मशीनरी एवं रॉ मटेरियल की जरूरत होगी। तो मशीनरी के लिए आप www.indiamart.com पर आ सकते हैं। सर्च बार में टाइप कर दे नूडल्स मेकिंग मशीन। टाइप करने के बाद आप देख सकते हैं नीचे ये जो 45,000 रुपये की मशीन है, नूडल्स मेकिंग मशीन, ये 45,000 रुपये की मिल रही है। 150 kg इसका वेट है और 220 वोल्ट से ये चलेगी, यानी कि घर के कनेक्शन वाली लाइट से चलेगी। इसका कैपेसिटी जो है 80 kg प्रति आवर है, एक घंटे में 80 kg का प्रोडक्शन करेगी। और दूसरी मशीन जो है ये है आटा सानने के लिए मशीन, यानी कि मैदा जो हम सानना होगा तो इस मशीन के द्वारा सान सकते हैं। ये भी मशीन हमें एक खरीदनी होगी। आप देख सकते हैं 16,500 रुपये की है, तो 20,000 रुपये की ये मशीन लगभग हमें खरीदनी होगी। और तीसरी जो मशीन है वो है नूडल्स स्टीमर।
यानी कि स्टीम के लिए नूडल्स प्रोडक्ट होने के बाद उसे स्टीम किया जाता है, तो स्टीम के लिए आपको ये मशीन खरीदनी होगी। ये भी 20,000 रुपये के लगभग आपको मशीन खरीदनी होगी। आपको बता दूं कि ये मशीन जहां कहीं से भी आप खरीदेंगे, ये नहीं इंडिया मार्ट से ही आप खरीदें, आप कहीं मार्केट से भी खरीद सकते हैं, दूसरे वेबसाइट से खरीदें, ऑनलाइन बहुत सारी है जहाँ से आप खरीद सकते हैं। लेकिन जहाँ से खरीदेंगे वहाँ से एक ट्रेनर आएगा, आपको ट्रेनिंग दे के जाएगा कैसे कैसे प्रोडक्शन करना है और कैसे स्टीम में स्टीम करना है उसे। उसके बाद अगर हम देखें तो बाज़ार में जो है मैदे का रेट जो है आप देख सकते हैं 1260 रुपये प्रति बैग है। ये बैग जो है 50 केजी का है। आप मैदा मार्केट से खरीदे होंगे, रिटेलर से खरीदे होंगे, बहुत बार खरीदे होंगे, आपको रेट पता होगा। तो ये लगभग 25 रुपये केजी पड़ती है। 25, ये 31 रुपये केजी है, यानी कि 25 से 30 रुपये केजी के बीच हमें मैदा मिल जाएगा मार्केट में। और इसके बाद इसका प्रोडक्शन निकालने के बाद आप देख सकते हैं कि नूडल्स का कीमत क्या हो जाता है, तो 49 रुपये केजी। ये 49 केवल खुला है, अगर इसे पैकेट करके आप अपना ब्रांड बना के बेचते हैं तो 4 गुना रेट हो जाता है। आप नूडल्स मार्केट से खरीदे होंगे, जो 35 ग्राम का, सिर्फ 35 ग्राम का नूडल्स होता है वो 10 रुपये में मिलता है। आप सोच सकते हैं 35 ग्राम का नूडल्स जो है 10 रुपये मिलता है, तो 100 ग्राम का 30 रुपये हो जाएगा और 300 रुपये केजी वो नूडल्स मिलता है। तो आप शुरुआती तौर पर ऐसे करके बेच सकते हैं, धीरे धीरे अपना ब्रांड बना के ज़्यादा मुनाफा कमा सकते हैं। दोस्तों अगर आप इस हिसाब से देखें तो आप अगर डेली सिर्फ 100 केजी का प्रोडक्शन करें, यानी कि मशीन की कैपेसिटी अगर देखते हैं तो 80 केजी प्रति आवर है, लेकिन शुरुआती तौर पर आपका माल जो है मार्केट में खपत नहीं होने के कारण सिर्फ 100 केजी ही पूरे दिन में आप खपत कर पाते हैं। तब भी आप देखें तो 25 से 30 रुपये केजी मैदा लेंगे और मटेरियल खर्च और लेबर खर्च उस पर 5 से 10 रुपये, अगर 40 रुपये केजी भी आपका होता है तो 50 से 60 रुपये केजी आपका खुला जो लूज नूडल्स होगा वो बिक्री होगा मार्केट में। तो कम से कम 10 से 15 रुपये आपका ये प्रति केजी के हिसाब से मुनाफा होगा। यानी कि 100 केजी अगर एक दिन में प्रोडक्शन खपत करते हैं तो 100 इंटू 15 यानी कि 1500 रुपये डेली का आप कमा सकते हैं। महीने का देखें तो आपका 45,000 रुपये का महीना बच सकता है बहुत ही आसानी से घर में बिजनेस करके। दोस्तों इस बिजनेस को शुरू करने के लिए आपको लाइसेंस की ज़रूरत होगी। इसके लिए फूड्स और एनवायरनमेंट हाइजीन डिपार्टमेंट में आवेदन देना पड़ता है। यहाँ से लाइसेंस लेना अति अनिवार्य है। इससे पहले अपने लोकल अथॉरिटी से अनुमति लेकर आप व्यापार शुरू कर सकते हैं, क्योंकि फूड्स एनवायरनमेंट से लाइसेंस लेने में काफ़ी समय लग सकता है। दोस्तों आपको बता दूं कि इस बिजनेस में दी गई सभी जानकारी न्यूज़पेपर एवं इंटरनेट के माध्यम से ली गई जानकारी पर आधारित है। यह जानकारी केवल एजुकेशन पर्पस के लिए है, इसलिए आप कोई भी बिजनेस शुरू करें तो अपनी सूझबूझ से शुरू करें, क्योंकि हर कोई किसी भी बिजनेस को मुनाफे के लिए शुरू करता है, लेकिन कभी-कभी घाटे का भी सामना करना पड़ता है। दोस्तों इस वीडियो में दी गई जानकारी आपको कैसी लगी, आप हमें कमेंट करके इस वीडियो के माध्यम से ज़रूर बताइएगा। धन्यवाद।